हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। इस वीडियो में हम लोग करने वाले हैं सीबीएसई का जो ऑफिशियल सैंपल पेपर है वो सॉल्व करने वाले हैं। अब आप चाहे बेसिक के हो चाहे स्टैंडर्ड, आपको पता है मैथ्स के दो पेपर होते हैं, एक basic maths और एक स्टैंडर्ड। लास्ट ईयर जो पेपर हुआ था उसमें काफी क्वेश्चन मतलब बेसिक जैसे ही थे स्टैंडर्ड वाले में, मतलब एक बहुत अच्छा मतलब पेपर, मतलब बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं थे। तो चाहे आप स्टैंडर्ड हो चाहे बेसिक हो, आपको दोनों स्टूडेंट्स को ये करना है। कोई भी क्वेश्चन किसी भी पेपर में आ सकता है, ऐसा नहीं है कि बेसिक है तो स्टैंडर्ड में नहीं आएगा, स्टैंडर्ड वाला बेसिक, स्टैंडर्ड वाला क्वेश्चन अच्छा है, बहुत हार्ड है तो हो सकता है बेसिक में ना आए, लेकिन बेसिक वाला कोई भी क्वेश्चन स्टैंडर्ड में आ सकता है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अगर हम पैटर्न की बात करें, I hope आपको पता भी होगा, मैं फिर से एक बार बता देता हूं। टोटल फाइव सेक्शन होते हैं, जिसमें सेक्शन ए आपका वन वन मार्क के सारे क्वेश्चन होते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन होते हैं। सेक्शन बी में आपके फाइव क्वेश्चन होते हैं, टू मार्क्स का ईच क्वेश्चन होता है। सेक्शन सी में सिक्स क्वेश्चंस होते हैं, थ्री मार्क्स के होते हैं। सेक्शन डी में फोर क्वेश्चंस होते हैं, फाइव मार्क्स का। और सेक्शन ई जो है इसमें थ्री केस बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं और हर एक केस स्टडी आपकी जो है वो फोर मार्क्स की होती है। इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूटेड होता है आपका पेपर। ठीक है, इसको आप चाहो तो देख लो, एक बार पढ़ लेना, स्क्रीनशॉट ले लो इसका, या लिख लो कहीं। ठीक है, तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। तो हम लोग आज करने वाले हैं सेक्शन ए, जिसमें सारे क्वेश्चंस कवर हो जाएंगे। तो जरा पहला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या दे रखा है इसमें हमें। लिखा है two positive integer A and B, A आपके पास है एक्स क्यूब वाई स्क्वायर और बी आपके पास है एक्स वाई क्यूब। ठीक है, और आपको बोला गया एचसीएफ बताओ। देखो ए दे दिया, बी दे दिया और बोला एचसीएफ बताओ। ठीक है, तो एचसीएफ क्या होता है कि दो जो नंबर है उनमें कॉमन क्या है। तो आप देख सकते हो कॉमन एक्स है आपका और वाई आपका कॉमन है, और इनकी कम वाली पावर हम लेते हैं। जैसे यहाँ पे x की पावर वन है, यहाँ थ्री है तो हम वन लेंगे, यहाँ पे टू है, यहाँ पे थ्री है तो टू आएगा। तो एक्स वाई स्क्वायर कौन सा ऑप्शन है, क्या ये ऑप्शन बी हो जाएगा? ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा इसका आंसर हो गया। तो एचसीएफ पे बेस्ड था, सिंपल क्वेश्चन था। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में लिखा है LCM of smallest two digit composite number and smallest composite number. मतलब इधर तो बोला है एलसीएम निकालो smallest two digit composite number, तो भैया smallest two digit composite number क्या होता है, टू डिजिट कंपोजिट नंबर क्या होगा, एक बताओ कंपोजिट नंबर टू डिजिट। तो पहला टू डिजिट नंबर क्या है, टेन है, और टेन कैसा है, वो प्राइम नंबर तो है नहीं, वो कंपोजिट है क्योंकि टू इंटू फाइव से मिलके बनता है। तो पहला टू डिजिट कंपोजिट नंबर तो फोर है। और स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होता है, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर, स्मॉलेस्ट कंपोजिट नंबर क्या होगा? देखो वन हमारा जो होता है ना तो प्राइम नंबर होता है ना ही composite number. Two prime number होता है, थ्री प्राइम नंबर होता है, फोर जो कि टू इंटू टू होता है, ये हमारा कंपोजिट नंबर स्मॉलेस्ट होता है। तो इनका आपको निकालना है एलसीएम। तो फोर और टेन का एलसीएम क्या होगा? अगर आपको प्रॉपर उस तरीके से करना है प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड से, तो फोर है टू इंटू टू यानी टू का स्क्वायर, टेन होता है टू इंटू फाइव। तो एलसीएम क्या आएगा? टू आपको एक नंबर दिख रहा है और एक फाइव, तो टू और फाइव लेना है और इसकी हाईएस्ट पावर लेनी है। तो टू की हाईएस्ट पावर टू होती है और फाइव का तो एक ही है, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी आ जाएगा। कितना आ जाएगा? तो इसका आंसर ट्वेंटी आ गया। इसका मतलब इसका आंसर जो है वो सी पार्ट हो गया। क्या हो गया? इसका आंसर आपका हो गया है सी पार्ट। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा इसका सी पार्ट क्यों है। ठीक है, चलो नेक्स्ट देखते हैं question number three. Question number three में है आपका x is equal to three is one of the root of the quadratic equation, x square minus का टू के एक्स प्लस सॉरी माइनस मतलब एक्स स्क्वायर माइनस का टू के x minus six is equal to zero, ये है आपके पास कंडीशन। ठीक है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन है एक्स स्क्वायर माइनस का टू के x minus six equal to zero, और बोला है x equal to three is one of the root. जो x इक्वल टू थ्री है ना, x equal to three is a root, ये इसका रूट है। अगर थ्री इसका रूट है तो क्या इसको सेटिस्फाई करेगा? यस और नो? बिल्कुल करेगा। Then the value of k, हमें k की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। ठीक है, अगर x equal to three इसका रूट है तो सेटिस्फाई करेगा, तो थ्री को यहां पुट कर दो। देखो कभी भी कोई किसी भी इक्वेशन का रूट होता है तो वो अपनी ओरिजिनल इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। तो अगर x equal to three इसका रूट है तो थ्री को पुट कर दो और k निकाल लो, तो कितना आ जाएगा? देखो थ्री इसमें पुट करा, थ्री का स्क्वायर माइनस टू के, एक्स के लिए यहां पे थ्री रख दी, minus six equal to zero, three का स्क्वायर नाइन, ये माइनस का सिक्स के हो जाएगा, माइनस का six equal to zero, nine minus six हो जाएगा तो थ्री इक्वल टू सिक्स के आ जाएगा, तो के इक्वल टू हो जाएगा थ्री बाई सिक्स यानी वन बाई टू। तो के की क्या आ गई वन बाई टू। क्लियर है क्या? क्लियर है सबको? अगर थ्री इसका रूट था तो हमने सेटिस्फाई करवा दिया और आंसर हमारा आ गया है। तो यहाँ पे एक बार फिर से कैलकुलेशन चेक कर लो, थ्री का स्क्वायर नाइन, थ्री टू जा सिक्स के, और ये माइनस का सिक्स है, ये थ्री आएगा तो थ्री बाई के बाई वन बाई टू आ जाएगा, यानी बी पार्ट हमारा आंसर हो गया। क्या हो गया आंसर? आंसर हो गया हमारा बी पार्ट। समझ में आ रहा है सबको? ठीक है, समझ में आ रहा है पक्का? चलो अच्छा, तुम लोग कमेंट सेक्शन बताना कि तुमने कितने चैप्टर्स कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है। मैं हमेशा पूछता रहता हूँ ये बात, क्यों पता रहता है कि यार आपको कितने चैप्टर करवाने हैं, मुझे अभी पेपर स्कूल में टेस्ट होने वाले हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्थ बोला pair of equation this and this has, कितने सॉल्यूशन होंगे ये बताना है। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए y इक्वल टू जीरो और y इक्वल टू माइनस सेवन कैसे बनती है लाइन, मतलब किस टाइप की है ये लाइन, कहां से पास होगी। तो ध्यान रखना y इक्वल टू अगर जीरो है तो ये लाइन हमेशा x एक्सिस के पैरेलल बनती है और जो भी y की वैल्यू होती है उस पॉइंट से बनती है। जैसे यहाँ पे y जीरो है तो y जीरो कहां पे होगा, ओरिजिन पे होगा ना। तो इसी में x के पैरेलल अगर लाइन बनाओगे ना, यानी x एक्सिस पे ही बनेगी लाइन, यानी ये जो लाइन बन रही है x एक्सिस पे, this is y is equal to zero, ठीक है। Y equal to minus seven कहां होगा, जहां पे भी y माइनस सेवन होगा, यानी minus one minus two, origin से नीचे होगा ना y। y equal to minus seven कहां होगा, ओरिजिन से नीचे। तो यहां minus three minus four minus five minus six minus seven. तो आप x एक्सिस के पैरेलल लाइन बना दो उस माइनस सेवन से, तो ये लाइन बनेगी। तो क्या ये दोनों लाइन पैरेलल हैं? और आपने सीखा होगा पैरेलल लाइन में नो सॉल्यूशन होता है। क्या होता है? पैरेलल लाइन में हमारा जो आंसर होता है वो क्या होता है? नो सॉल्यूशन। यानी कि इसका आंसर क्या आ जाएगा? डी पार्ट आ जाएगा, नो सॉल्यूशन। इनकंसिस्टेंट इसी को बोलते हैं, पैरेलल लाइन बोलते हैं, नो सॉल्यूशन बोलते हैं, सब एक ही बात होती है, ये सब एक ही बात है। अच्छा, एक चीज मैं आपको बता दूं, अगर आपको लग रहा है कि यार आपको वैल्यूएबल कंटेंट दिया जा रहा है और आप चाहे तो पर्सनल पढ़ाई करना, तो आपको एक पता है एक Tarakki Batch चल रहा है Unacademy के ऐप पे, तो अगर आपको लग रहा है उसके लिंक डिस्क्रिप्शन में ज्वाइन कर सकते हो बाय यूजिंग कोड LA4S, ठीक है। आपकी जो आर्मी है वो हमारी A4S आर्मी है, ठीक है, और उसमें प्यार जोड़ दो यानी लव को जोड़ दो तो लव A4S बन जाता है। इस कोड का यूज करके आप हमारे साथ पर्सनल पढ़ाई कर सकते हो, जिसमें आपको असाइनमेंट, डीपीपी सब कुछ मिलता है, ठीक है। आपको प्रॉपर गाइड किया जाता है कैसे पढ़ाई करनी है, क्या क्या चीज़ें फॉलो करनी है, तो सारी चीज़ें आपको बढ़िया से एक्सेस। इसमें आपको एसएसटी, साइंस और मैं मैथ्स पढ़ाता हूँ, कृति मैम, मतलब सारे सब्जेक्ट है, एसएसटी है, साइंस है, इंग्लिश है, मैथ्स है, सारे सब्जेक्ट है और अफोर्डेबल प्राइस में भी है, तो आप चेक कर लेना, तो आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा जो भी इस टाइम चल रहा होगा, ठीक है। बाकी साथ के साथ एक और एक्स्ट्रा चीज है, 2000 प्लस क्वेश्चंस की जो बुक है मेरी, वो आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगी अगर आप बैच ज्वाइन करते हैं, क्योंकि वहां पे आपको सारी चीजें प्रोवाइड की जाती हैं, ठीक है। तो ये भी आपको एक्स्ट्रा मिलेगा। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ करते हैं। लिखा है for the what value of k this quadratic equation has equal roots. तुम्हारे पास इक्वेशन है two x square minus k x plus का के इक्वल टू जीरो। अब रूट्स कैसे हैं? इक्वल। तो सिंस रूट्स आर इक्वल, अगर रूट्स इक्वल हैं तो पता है क्वाड्रेटिक में क्या कंडीशन होती है, बी स्क्वायर माइनस का फोर ए सी बराबर जीरो। अगर रूट्स इक्वल होते हैं किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, अगर रूट्स इक्वल हैं तो b square minus four a c क्या होता है, इक्वल टू जीरो होता है। तो बी क्या होगा, बी होता है एक्स का कोफिशिएंट यानी कि माइनस का के माइनस का फोर, ए यहां पे क्या होता है एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट यानी टू, और सी क्या होता है ये constant term k equal to zero. ठीक है, तो यानी माइनस के का स्क्वायर माइनस का four into two into k equal to zero. तो माइनस के का स्क्वायर ये के स्क्वायर हो जाएगा, फोर टू जा एट, एट के हो जाएगा इक्वल टू जीरो। कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाएगा, यानी के स्क्वायर माइनस का एट के इक्वल टू जीरो। इन दोनों में क्या हमें के कॉमन मिल रहा है, आप कहोगे हाँ, तो के कॉमन लिया तो यहां पे आ जाएगा k minus eight equal to zero. क्या आ जाएगा k bracket k minus eight equal to zero. तो एक फैक्टर ये है, एक फैक्टर ये है, तो इसको जीरो जब करोगे तो के इक्वल टू जीरो, एक आंसर ये आ गया। इसको जीरो करेंगे यानी के माइनस एट को जीरो करेंगे तो के इक्वल टू क्या आ जाएगा, एट आ जाएगा। तो एक जीरो आ गया, एक हमारा एट आ गया, एक जीरो आ गया और एक हमारा आंसर क्या आ गया, एट आ गया। तो ये दो हमारे आंसर होंगे। बस जब भी इसमें के की वैल्यू निकाला करो ना इस क्वेश्चन में, ये चेक कर लिया करो कि एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कितना है। इसमें तो टू है तो इसलिए हमारे दोनों आंसर होंगे। अगर बाई चांस यहां पे होता के एक्स स्क्वायर, मान लेते हैं यहां पे के होता फॉर एग्जाम्पल, तो फिर के की वैल्यू जीरो नहीं होती। क्यों? क्योंकि आपने सीखा होगा कि अगर कोई क्वाड्रेटिक इक्वेशन है तो उसकी मिनिमम कंडीशन क्या होती है कि जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर होता है वो कभी भी जीरो नहीं होता है, यानी ए कभी भी जीरो नहीं होता है। तो अगर बाई चांस किसी क्वेश्चन में यहां के दिया जाए, और होता है कई बार देते हैं, तो ध्यान रखना उसमें के के लिए जीरो नहीं लोगे। लेकिन फिलहाल यहां तो टू था, तो ये दोनों ही आंसर हो जाएंगे और डी पार्ट इसका आंसर हो जाएगा zero comma eight D part. ठीक है, तो इक्वल रूट्स की कंडीशन लगा दी, आंसर आ गया। नेक्स्ट देखो सिक्स क्या है, find the distance, the distance of the point three comma five. तो पहले पॉइंट प्लॉट कर लें, तो ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है। थ्री कॉमा फाइव का मतलब क्या है, एक्स में वन टू थ्री और वाई में फाइव है, वन टू थ्री फोर फाइव, तो थ्री कॉमा फाइव हमारा कहीं यहां पे पॉइंट आ जाएगा। ठीक है, अब आपसे ये बोला गया कि distance of this point from x axis, x axis ये है, इससे डिस्टेंस जो है वो के है और के बताना है। आप बताओ इस पॉइंट की एक्स एक्सिस से डिस्टेंस कितनी है, तो अगर मुझे ये डिस्टेंस देखनी है तो मैं कहां से देखूंगा, यहां से देखूंगा ना। तो ये फाइव है यहां पे, तो यानी ये बोलूंगा ना ये फाइव यूनिट्स है, तो अगर ये डिस्टेंस 5 है और इसमें दे, दे रखा था k, तो k equal to क्या हो जाएगा, 5 ही हो जाएगा, यानी कि सी पार्ट हो जाएगा इसका आंसर। सॉरी, डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, k equal to 5, क्योंकि y x axis से जो डिस्टेंस है उस पॉइंट की वो 5 यूनिट्स है, तो 5 यहाँ पे आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं। एक ट्राइंगल है एबीसी और ट्राइंगल है पीक्यूआर। अब बोला इस क्राइटेरिया से कौन किसके सिमिलर है, तो अगर आपको देखो चेक कैसे किया जाता है, करस्पॉन्डिंग साइड से एक एक करके सारे ऑप्शन चेक कर लेते हैं। ए बी के करस्पॉन्डिंग है क्यू आर, तो देखते हैं कहां पे है ए बी और कहां पे है क्यू आर। पहले ऑप्शन को देखते हैं, क्यू आर इधर है तो क्यू आर के करस्पॉन्डिंग ए बी होना चाहिए। अरे ये तो सही है, देखो क्यू आर के करस्पॉन्डिंग ए बी है। भाई सिमिलरिटी में क्या होता है रूल, सिमिलरिटी अगर दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं तो करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो सेम होते हैं। भाई रूल तो यही होता है ना कि अगर दो ट्राइंगल सिमिलर होते हैं तो उनके करस्पॉन्डिंग साइड्स के रेशियो सेम होते हैं। तो हम कैसे चेक करेंगे, हम करस्पॉन्डिंग साइड्स देखेंगे, अगर सही होगा तो सही हो जाएगा। अभी तो पहला तो सही मिला है, बीसी अपॉन पीआर, तो पीआर हमारा फर्स्ट और थर्ड से है और यहां पे सीबी है फर्स्ट और थर्ड से, तो सीबी और पीआर एक ही बात है, तो ये भी सही है, यानी पहला ऑप्शन अभी सही चल रहा है। फिर है पीक्यू, पीक्यू पहला और दूसरा है और इधर सीए है, इधर भी सीए लिखा है। चांस की बात थी, हमारा पहला ही ऑप्शन सही हो गया। ठीक है, अच्छा दूसरा ऑप्शन चेक कर लें, ऐसे गलत होगा लेकिन देख लेते हैं। देखो यहां पे पीक्यू के करस्पॉन्डिंग क्या है, ए बी, और जबकि पीक्यू के करस्पॉन्डिंग यहां क्या है, सी ए, तो लो रिजेक्ट हो गया। ऐसे ही सारे रिजेक्ट हो जाएंगे, करस्पॉन्डिंग साइड मैच कर लिया करो। ठीक है, तो यहां पे तो ए पार्ट है। नेक्स्ट देखो, which of the following is not similarity criteria. तो भैया सिमिलरिटी के चार क्राइटेरिया होते हैं, साइड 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 होता है, साइड एंगल साइड होता है, तो ये तो सही है, डबल ए होता है, ट्रिपल ए होता है, ये चार क्राइटेरिया होते हैं। तो डबल ए भी, ट्रिपल ए भी होता है, डबल ए, ये आरएचएस नहीं होता है, तो यही इसका आंसर है। तुमसे ये पूछा गया था ना कौन सा क्राइटेरिया नहीं है, तो आरएचएस नहीं है, यही आंसर है, क्योंकि आरएचएस तो कॉन्ग्रेंसी में होता है, कॉन्ग्रेंट ट्रायंगल होता है, सिमिलरिटी में नहीं होती ये चीज। ठीक है, नाइन्थ क्वेश्चन देखो, इन द फिगर टीपी और TQ are to tangent. अगर ये दो टेंजेंट हैं तो ये 90 होगा, ये 90 90 डिग्री हो जाएगा। अब आपको पीटीक्यू ये वाला एंगल निकालना है, तो क्या आपको यहां पे ये एक OPTQ क्या एक क्वाड्रिलेटरल दिख रहा है? तो अगर इस वाले एंगल को x मान लूं तो चारों एंगल का सम क्या होता है, 360 होता है। चलो लगा दो, तो 110 प्लस 90 प्लस 90 प्लस x equal to 360।
तो ये आ जाएगा 90 90 180, 180 में अगर 110 ऐड करेंगे, 180 में अगर 110 ऐड करेंगे तो 290 आ जाएगा। 290 plus x equal to 360, तो x आ जाएगा 360 माइनस का 290 यानी 70 आ जाएगा। तो x कितना आ गया 70 डिग्री, यानी PTQ angle क्या आ जाएगा 70 डिग्री, यानी बी पार्ट। ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो गया, बी पार्ट हो गया। I hope आपको ये चीज समझ में आ गई हो। ठीक है, और वीडियो क्या लाइक कर देना अगर अभी तक आपको सब कुछ समझ में आ रहा है, अच्छा लग रहा है, ठीक है, आपके लिए अच्छा कंटेंट बनाया जा रहा है तो आप लोग फटाफट लाइक जरूर करें। तो कॉस ए जो है, नेक्स्ट क्वेश्चन टेंथ क्या है, कॉस ए आपके पास है फोर अपॉन फाइव, ठीक है, टेन ए फाइंड आउट करना है। तो यार अगर हम ट्राइंगल बना लें और ये एंगल ए बोल दूं अगर मैं, तो कॉस क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो बेस यहां पे फोर है, हाइपोटेनियस यहां पे फाइव है, ठीक है। तो पाइथागोरस से बीसी फाइंड आउट कर लो, क्योंकि अगर आपको टेन ए निकालना है तो टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। क्या होता है, टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस। तो परपेंडिकुलर हमें निकालना पड़ेगा, नहीं बीसी निकालना पड़ेगा। अच्छा, कुछ लोग कहेंगे सर आपने फोर फाइव क्यों ले लिया, इसको फोर के लिखो, इसको फाइव के लिखो, वो भी सही होता है, और अगर आप नहीं भी लेते तो अब भी सही होता है। जब अगर रेशियो से रेशियो निकालना है, अगर रेशियो से सिर्फ रेशियो निकालना है तो आप डायरेक्ट कर सकते हो। ठीक है, तो ये आपकी मर्जी है, आपको के लगाना है या नहीं लगाना, दोनों ही सही है। तो फिलहाल मैं नहीं लगा रहा हूं। तो ये आपका फाइव है, ये फोर है। चलो पाइथागोरस लगाते हैं। In triangle ABC, A B square plus B C square equal to A C square. A B यहां पे फोर है, बी सी फाइंड आउट करना है, ए सी यहां पे फाइव है, तो sixteen plus B C square equal to twenty five, तो बी सी स्क्वायर आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस सिक्सटीन, तो बी सी स्क्वायर आ जाएगा नाइन, तो स्क्वायर रूट करेंगे तो बी सी कितना आएगा, बी सी आ गया थ्री। तो टेन ए निकालना था, टेन होता है परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो थ्री बाई फोर आ जाएगा आंसर। कौन सा है, बी पार्ट। ठीक है, क्या है इसका आंसर, बी पार्ट। आया समझ में? तो इतना आसान है ये क्वेश्चन। तो देखते हैं इलेवेंथ में क्या है। इलेवेंथ में है आपके पास the height of the tower is equal to the length of the shadow, यानी कि ये टावर है और इसकी शैडो तो ग्राउंड पे ही बनेगी। अगर जैसे मैं खड़ा हूं तो यहाँ पे शैडो मेरी ग्राउंड में मान लो बन रही है। ठीक है, तो ये बोला जो हाइट है ना, मान लो हाइट अगर एच है तो शैडो जो जमीन पे बन रहा है वो भी सेम है, मतलब इसकी लेंथ और इसकी लेंथ सेम है, तो ये एच है तो ये भी एच है। एंगल ऑफ एलिवेशन बताना है, यानी ये थीटा बताना है। तो अगर मैं पर इस एंगल के अकॉर्डिंग ये परपेंडिकुलर है और ये बेस है, तो टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी एच अपॉन एच, यानी वन आ गया। अब टेन थीटा वन कब होता है, जरा चेक करो टेबल से। तो टेन थीटा वन तब होता है जब थीटा की जो वैल्यू है वो हमारी 45 डिग्री हो। कितना हो, थीटा इज 45 डिग्री। अगर हमारा थीटा 45 डिग्री होता है तो हमारा टेन वन आता है, ठीक है। तो बस इसका आंसर क्या हो गया, बी पार्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है इलेवेंथ ट्वेल्थ क्वेश्चन, बोल रहा है one minus cos square A क्या होगा। तो यार एक बताओ, आपको पता होगा एक बेसिक आइडेंटिटी है sine square A plus cos square A equal to one, ठीक है। Sine square A plus cos square A equal to one. अगर मैं इस कॉस स्क्वायर को राइट साइड कर दूं तो sine square A equal to one minus का कॉस स्क्वायर ए आ जाएगा। अब आप बताओ one minus cos square A है अगर साइन स्क्वायर ए के इक्वल, तो साइन स्क्वायर ए आ गया answer. One minus cos square किसके इक्वल आ गया, साइन स्क्वायर के इक्वल। क्लियर है क्या, क्लियर है कि वन माइनस कॉस स्क्वायर किसके इक्वल हो गया, साइन स्क्वायर ए के इक्वल हो गया, ठीक है। आया समझ में? चलो बहुत बढ़िया बात है, समझ में अगर अच्छे से आ गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन, थर्टीन में हमारे पास है the radius of a circle is same as the side of the square. मतलब एक सर्किल है जिसकी रेडियस जो है अगर x है तो एक स्क्वायर है, इसकी भी साइड फिर x होगी। मतलब रेडियस अगर x है तो भाई स्क्वायर की साइड भी x है, ऐसा बोला गया है। Perimeter are in the ratio, यानी पेरीमीटर का निकालना, यानी perimeter of circle upon perimeter of square, ये हमें फाइंड आउट करना है। अब सर्किल का पेरीमीटर क्या होता है, सरकमफ्रेंस, यानी टू पाई आर. आर हमने क्या लिया है, एक्स लिया है। और स्क्वायर का पेरीमीटर क्या होता है, फोर इंटू साइड। अगर आपको याद हो तो फोर इंटू साइड होता है। क्यों होता है फोर इंटू साइड? क्योंकि पेरीमीटर का मतलब होता है आउटर बाउंड्री। तो ये एक्स, ये एक्स, ये एक्स, ये एक्स, चार बार लिखोगे तो फोर टाइम्स हो जाएगा, तो ये फोर एक्स आएगा। एक्स एक्स कट गया तो two pi upon four, two two जब फोर होता है तो पाई बाई टू आ जाएगा आंसर। पाई बाई टू यानी सी पार्ट कितना आ गया, पाई बाई टू यानी सी पार्ट हमारा आंसर आ गया। क्लियर है क्या, समझ में आ गया, pi by two C part, ठीक है, ओके। अब नेक्स्ट देखो फोर्टीन क्वेश्चन में क्या है, एरिया ऑफ द सर्कल दे रखा है, रेडियस निकालना है, ये तो बचपन में करते थे, ठीक है। एरिया ऑफ सर्कल गिवन है, Area of circle equal to, area of circle equal to 154। Area of circle क्या है? 154। सर्किल का एरिया क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, रेडियस आ जाएगा यहां से, ठीक है। पाई की वैल्यू होती है 22/7, R square equal to 154। अगर इसको 22 से इसको कैंसिल करो, 7 टाइम्स कट जाएगा और 7 का यहां मल्टीप्लाई हो जाएगा तो आर स्क्वायर आ जाएगा 49, तो स्क्वायर रूट कर दो 7 आ जाएगा, 7 सेंटीमीटर। कितना आ जाएगा? 7 सेंटीमीटर, यानी ए पार्ट। तो 14 का जो आंसर है वो ए पार्ट हो गया, 7 सेंटीमीटर। क्लियर है क्या? समझ में आ गया पक्का? चलो बहुत अच्छी बात है। नेक्स्ट देखो क्वेश्चन 15। क्वेश्चन 15 में बोला है when a die is thrown once, अगर एक डाई को थ्रो कर दिया गया एक बार, तो एक बार थ्रो करने पे अगर मैं सैंपल स्पेस लिखूं तो क्या होगा सैंपल स्पेस? एक बार अगर डाइस को थ्रो करते हो तो सैंपल स्पेस क्या होता है? One comma two comma three comma four comma five comma six, यानी 6 आउटकम होते हैं। अच्छा, फेवरेबल आउटकम क्या बोला गया है? अगर मैं फेवरेबल आउटकम की बात करूं इस क्वेश्चन में तो बोला गया प्रोबेबिलिटी निकालनी है getting an even number less than 4, 4 से कम इवन नंबर, तो 4 से कम इवन नंबर तो सिर्फ 2 है, तो फेवरेबल आउटकम तो सिर्फ 2 होगा। तो अगर मैं इसकी प्रोबेबिलिटी की बात करूं तो प्रोबेबिलिटी क्या होता है कि फेवरेबल आउटकम कितने हैं, तो एक ही फेवरेबल आउटकम है, और टोटल आउटकम कितने हैं, 6 हैं, तो 1/6 आंसर आ जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो गया, चेक करो वही ऑप्शन से, तो क्या डी पार्ट आ जाएगा इसका, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो गया, 1/6 आ गया, ठीक है। अब देखो नेक्स्ट नोट कर लो, इसमें बोला गया lower limit of modal class. आपको पहले तो ये पता होना चाहिए मॉडल क्लास निकलता कैसे। मॉडल क्लास के लिए हम ये देखते हैं कि हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी कहां है, तो भैया हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी ये है 20, ये है हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, तो इसी को बोलते हैं मॉडल क्लास, इसी को बोलते हैं मॉडल क्लास जहां पे हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी होती है। तो बोला लोअर लिमिट बताओ, तो 15 और 20 में लोअर लिमिट क्या है, 15, तो इसका आंसर क्या हो गया 15, यानी ए पार्ट आया समझ में, तो ये आंसर हो गया इसका। और क्या, और देखो क्वेश्चन नंबर 17, एक रेक्टेंगल है, एक रेक्टेंगुलर सीट है, जैसे एक रेक्टेंगल है, ये एक रेक्टेंगल है जिसकी लेंथ है 40 और विड्थ है 22। ये मल्टीप्लाई में लिखा होता तो एक एल होता और एक बी होता है। इसको रोल कर दिया गया और एक होलो सिलेंडर बना दिया गया जिसकी हाइट है 40। एक होलो सिलेंडर बना दिया गया जिसकी हाइट है 40 सेंटीमीटर और रेडियस बताना है, ठीक है। अब एक तरीके से मैं समझाता हूं आपको इस चीज को। जैसे ये एक रेक्टेंगल है, this is rectangle. अगर इस रेक्टेंगल को मैं फोल्ड करके होलो सिलेंडर बन गया कि नहीं बन गया, देखो ध्यान से। तो आप मुझे बताओ जो इस रेक्टेंगल का सर एरिया है, मतलब ठीक है, वो किसके बराबर होगा? अगर मैं इसको फोल्ड कर रहा हूं तो वही एरिया कन्वर्ट हो जा रहा है इस वाले एरिया में, इसको बोलते हैं कर्व सरफेस एरिया। क्या बोलते हैं? Curve surface area. तो ये हो जाएगा area of rectangle is equal to curve surface area of cylinder, यही तो होगा। तो रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है? एल इंटू बी, यानी 40 इंटू ट्वेंटी टू। और curve surface area of cylinder क्या होता है? टू पाई आर एच। क्या होता है? टू पाई आर एच। तो 40 into twenty two, two into pi के लिए twenty two point seven, radius निकालना है और हाइट 40 है, तो 40 से 40 कट गया, 22 से 22 कट गया, 7 इधर जाएगा, 2 डिवाइड में जाएगा, तो सेवन अपॉइंट टू आ जाएगा आर, यानी आर आ जाएगा 3.5। तो कौन सा ऑप्शन है? ए पार्ट। आया सबको समझ में? चलो नेक्स्ट करते हैं, दोबारा देख लेना अगर कहीं दिक्कत है। Consider the following frequency distribution, find the median class. अब देखो मीडियन क्लास, अगर अगर आपने मीडियन वाले क्वेश्चन करे हो तो मीडियन क्लास हम देखते हैं किससे? एन बाई टू से। अब एन क्या होता है? फ्रीक्वेंसी का सम होता है। और सबसे पहले मीडियन क्लास निकालने के लिए हमें सीएफ निकालना होता है। तो अगर ये चैप्टर कर लिया है तो ठीक है, नहीं किया तो जब कर लोगे तब समझ में आएगा। तो अगर ये फ्रीक्वेंसी दे रखी है तो मुझे एक और टेबल बनानी पड़ेगी सीएफ की। किसकी? CF, cumulative frequency. CF cumulative frequency निकालना पड़ेगा। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी क्या होता है कि पहला जो नंबर होगा वो तो इसमें भी सेम रहेगा, फिर ये वाला नंबर इसमें ऐड होता जाएगा, क्रॉस में ऐड होता है। तो 12 प्लस 10 22, 22, 22 प्लस 15 37, 37 प्लस 8 कितना होगा 45, और ये आ जाएगा 56। कितना आ गया? 56 आ गया।
तो इसका मतलब फ्रीक्वेंसी का जो सम है वो 56 है, यानी एन तुम्हारा 56 है। एक बार फिर से ऐड कर लेते हैं, 12 प्लस 10 22, 15 37, 37 प्लस 8 45 और ये 11 56। तो एन तुम्हारा 56 अगर है तो 56 अपॉन टू करना होता है, यानी 28। फिर ये चेक करो कि ये 28 कहाँ लाई करेगा, सीएफ से देखो, सीएफ से, ठीक है। तो देखो ये 12 तक है, ये 22 तक है, 22 के बाद जितने भी नंबर हैं 37 तक वो यहां होंगे और ये 28 है। तो हमारा ये जो है ना, this is median class, this is median class. तो भैया मीडियन क्लास का इंटरवल क्या है, 12 से 18। हमसे ये बोला मीडियन क्लास कौन सी है, तो 12 से 18 वाली है, ठीक है। तो जब ये चैप्टर कर लोगे तो आपको मेरी बात समझ में आ जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन 19, एसर्शन रीजनिंग में क्या होता है मैं एक बार एक्सप्लेन कर दूं। चार ऑप्शन होते हैं, एसर्शन रीजन दोनों सही है और रीजन उसका एक्सप्लेनेशन है, मतलब एसर्शन का तो ए पार्ट, अगर दोनों ट्रू है लेकिन जो रीजन है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन नहीं है तो बी पार्ट, अगर एसर्शन ट्रू है रीजन फॉल्स है तो सी पार्ट, एसर्शन फॉल्स है रीजन ट्रू है तो डी पार्ट, ठीक है। अगर कोई भी एक फॉल्स हो जाए तो सबसे बढ़िया, अगर एक भी फॉल्स है ना, दोनों देखो फॉल्स का कोई ऑप्शन ही नहीं है, एक फॉल्स हो गया तो पक्का है या तो सी हो गया या डी, तो जो भी फॉल्स है वो ऑप्शन हो जाएगा। अगर रीजन फॉल्स है तो सी पार्ट, एसर्शन फॉल्स है तो डी पार्ट। कितना आसान है इस चीज को देखना अगर फॉल्स हो जाए तो, ठीक है। चलो point zero comma four lie on the Y axis, अगर ये मेरी एक्स एक्सिस है और ये वाई, तो जीरो कॉमा फोर कहां लाई करेगा, जीरो मतलब एक्स जीरो, और एक्स जीरो कहां होता है वाई एक्सिस पे, तो क्या ये वाला पॉइंट हो जाएगा जीरो कॉमा फोर? ये तो बात सच है कि वाई एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है, तो ये बात तो सही है कि वाई एक्सिस पे लाई करेगा। X coordinate of the point on Y axis is zero, तो वाई एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है, ये भी बात सही है। और यहां पे देख भी रहे हो कि एक्स कोऑर्डिनेट जीरो यानी एक्सप्लेन कर भी रहा है, तो क्या आंसर ए पार्ट हो जाएगा, क्योंकि एक्सप्लेन तो कर ही रहा ना उसी चीज को कि एक्स एक्स वाई एक्सिस पे एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है, ठीक है। HCF of two number is 5, their product is 150, find LCM. देखो एचसीएफ इंटू एलसीएम होता है प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर के, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर के, तो एचसीएफ 5 है, एलसीएम निकाल लेते हैं यहां से, और प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर है 150, तो 5 से डिवाइड करोगे 5 3 जा 15, 30 आएगा एलसीएम। और इसमें बोला है एलसीएम कितना है 40, लो ये तो साफ साफ गलत हो गया। और पहला गलत है या दूसरा गलत है, कोई भी अगर एक गलत है तो हमें रीजन पढ़ने की भी जरूरत नहीं है, क्योंकि दोनों फॉल्स का ऑप्शन होता नहीं है। तो भैया पहला एसर्शन फॉल्स किसमें होता है, डी पार्ट में।
अगर एसर्शन फॉल्स है तो पक्का रीजन ट्रू होगा, चाहे देख लो, देख लो बस होगा वो ट्रू ही। Two positive number HCF into LCM equal to A into B, ये सही बात है, फॉर्मूला है। तो अगर कोई भी एक फॉल्स है ना, आप उसी से आंसर दे सकते हो, ठीक है, आया समझ में? तो I hope आपको ये सेक्शन ए समझ में आ गया हो, बड़े सिंपल सिंपल क्वेश्चंस थे। I hope आपने सेशन को एंजॉय किया हो, पढ़ाई करने में मजा आया हो, ठीक है। वीडियो को लाइक कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फॉर मोर अपडेट्स, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक अपना ख्याल रखें, पढ़ाई करते रहें। लास्ट में एक ही बात बोलूंगा कि आप सभी सफल हो। धन्यवाद।